हर्याना के सीम नायप सिंग सेनी शनिवार को गोहन पहुंचे जहां मंच से सीम ने विपक्ष पर जमकर निशान असाधार सीम ने कहा कि संतों की वाणी को राजनितिक तौर पर जोड़ने का काम कुछ लोग कर रही है सम्विधान निर्माता बाबा भीमराव अमेडगर भारत के सम्मान रतन रही है सम्विधान को भी राजनितिक लोगों ने नहीं बक्षा सम्विधान बदलने का दुश परचार किया कि सम्विधान को बदला जा रहा है कि सम्विधान के अदर जो हमरे महाफुर्षे आज इस बरकार के लिए लोग जो महाफुर्षों को आज नहीं है न चाहूंगा दुर्भागय से आज की महाफुर्षों के नाम को राजनितिक शुवर्थ कि एक इसी भाना खड़ा करने का प्रियास किया करना है जो समान को तोड़ने का प्रियास कर नहीं ऐसे राजने काम में समीधान में बाबा बाबा डोग कर भी काम पेड़के जो भारत रतंस के समानित भारत प्रतर करों लौक्तर भी नाम मुझेटर जी के दर्सन को भी नहीं बंसा जी जो तुस पर्चार करके ऐसा प्रखावा किया कि समीधान को में बदल करा इस पर्चार कर दूस पर्चार जबकी मैं आज समत ख़वीर तारसी आज नायब चैनी ने कॉंग्रिस पर लगातार निशाना साधिते हुए कहा कि कुछ लोग जूट का सारा लेकर और रास्ते से भटक कर लोगों के बीच जाकर स्वार्थ सिद्ध करने का कारे किया है पिछले दस वर्चों में भाजपा सरकार ने 52 लाक उप्भोकताओं को गैस कनेक्शन की विवस्था दी है प्रदेश के प्रतेक व्यक्ति को मजबूती की तरफ ले जाने का कारे बीजेपी सरकार कर रही है प्रदेश के लोगने का काम किया है और उन्होंने जो होते थे कि नए जम सुनता हूं के बुक्से कि हम आएंगे इस पोर्टल को हटा देंगे मुझे रहता है कि ये प्रदेश को घिर जम दिखा का काम करते हैं आज मुझे ये पुची है आज लोगों को बताते ये एक वोर्टल की बात करते थे आज हम इन आप प्रदेश के उदर जिन लोगों की अईउसाथ प्रद्श की हो गई है है उसे बोनार 12,000 हमोले भुदूर्द लोग हैं जिनकी अपने आप 157 बन करके उसके पड़के बनागे उसे किसी दक्तर में निकाना पड़ा किसी अपकाई के चप्कर निकान निकाना पड़े और उसकी पंसल को करके एक अपनेटिक उसके घर में आ गई आपको बता दें कि गोहाना की अनाजमंडी में संत कबीर दास जैनती के उपलक्ष में गोहाना भवे राज्य स्तरिये कारिक्रम आयुजित किया गया कारिक्रम में प्रदेश के मुख्यमंत्री नायप सिंग सेनी पहुँचे संत कबीर को नमन सर्व समाज की तरफ से कबीर जैनती पर मुख्यमंत्री को दिया गया सीम ने कहा कि परंपरा को आगे बढ़ाने का कारे संत कबीर दास ने किया है गुरु कबीर दास महाराज सर्व धर्म के रूप में प्रतिक के रूप में रही है भगवान सबके इरदय निवास करते हैं, हमें मानवता से प्रेम करना चाहिए हम मनुष्य हरी का ध्यान करके अपने इरदय को निर्मन कर लें, तो वो भी हरी कहलाता है गोहाना से सुनिल जिंदल, पंजाब केशरी टीवी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकान को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद